तो PUBG के बैन होने के बाद चाइना वाले को जित्ता सत्मा लगा था उससे भी ज़्यादा बड़ा सत्मा लगने वाला है Forge गेम के आने वाले तो Forge हमारा गेम आने वाला है 26 तारीकों 26 जनवरी यानि अपने इंडिया के रिपब्लिक दे के दिन तो आप सबको अपना पूरे दिल और जान से सपोर्ट करना चाहिए इस गेम को because यह हमारा इंडी गेम है और हम सबको उससे खेलना चाहिए तो आप बात करते हैं इसकी कंपरी के पारे में कि एक अच्छा गेम बन कराएगा और गेमिंग की इस इंडस्ट्री में इंडिया का कुछ नाम रोशन कर पाएगा तो फॉर्ज गेम के पारे में कुछ ऐसी जो खासियत हैं वो सिर्फ फॉर्ज गेम के अंदर है because इसका जो मेन रिवेन्यू होने वाला है उसमें से 20% Εńskor Games आर्मी में को डोनेट करने वाले है डोनेट करने वाले क्या? उसको देने वाली आर्मी को तो अगर आप इस गेम को खेलते हो तो आप इंडियरेक्टनी आर्मी को सपोर्ट करने वाले हो तो खमसी का मगर ये गेम आपको पसंद आए नाये पर army को support करने एक लिए जरूर आपको करना चाहिए सबसे पहले बात करते हैं ये game किस basis पे बना तो ये game basis पे बना है जो गलवाम घाटी में एक बार इंडियन और चानिल सोजर्जर्स पे लड़ाई हुई थी तो उसी पे basis space का जो release video आया था वो आया था तो basically army से related है और आपको इसमें एक army man की तरह आपको खेलना पड़ेगा तो ये game कफी interesting लगता है सुनने से और इसकी बात की 20% revenue army तक जाने वाला है तो ये बात तो दिल को चू जाती है हम सब को इस game को ज़रूर खेलना चाहिए अब बात करते हैं इसकी company के तो ये हैं इसके CEO इस company के अगर बात करें इसके main leading जो लोग leading role बना रहे थे इस game को develop करने में उसमें एक विशाल गॉंडल का नाम आता है तो विशाल गॉंडल की पहली भी एक company रह चुकी है जो इंडियन गेम्स बनाती थी उसको उन्होंने base दिया था डिस्नी को तो अब ये लोग इस game पर main development का काम कर रहे है और pre-registration का जो link था वो तो आई चुका था उसका link मैं description में डाल दूँगा आप pre-registr कर सकते हो और उसकी जो आने वाली date है वो 26 जनवरी को है तो link description में डाल दिया हो आप pre-register करके उसे खेल सकते हो और 26 तारिक से आप इसको अराम से खेल सकते हो इस game को खेलना, enjoy करना and let's see कि क्या होता है क्या Indian companies इस industry यानि gaming industry में आ सकती है की नहीं and हमारे जो gamers है उनको मैं कहूंगा कि भाई उन लोग को इस game को खेलना चाहिए because this is an Indian game अगर आपको इसके gameplays पसंद आते हैं तो एक मैं चैनल का नाम बता दे रहा हूं Intel Fair Gaming उसको आप जाके support कर सकते हो वहाँ पे आपको gameplay मिलेंगे जाहिन जाए बारत